लेकिन हिमाचल प्रदेश में बड़ी जीत भारते जनता पार्टी के मतलब एक तरह से उनके दम पर मिली है कॉंग्रेस पार्टी को क्योंकि जैराम ठाकुर बुरी तरह से फ्लॉप हुए और जो लोकल मुद्धे कॉंग्रेस पार्टी ने हिमाचल में उठाये थे वो कारगर साबित हुए और इसी वज़े से बीजेपी को वहाँ पर इसी चटुकारिता के आगे आप कभी भी उस सवाद को नहीं चान पाएंगे जो सवाद कभी आपने जीवन में लिया ही नहीं हो जिस सवाद को हमेशा लेते हैं वही सवाद आपको हर ठहर हर जगह हर समान में अभी वी चट कारता है चल लई है लोग कितने गिरेंगे कभी इसके बारें हमने सोचा भी नहीं था पूर बहुमत से जो है कांग्रेश की सरकार बन रही है हमाचल परदेश में और गुजरात में बढ़ रही पूर बहुमत से बिजएपी की अंजनाम का सब देख रहा है किस तरह से या जो है बोल लेंगे कांग्रेश के लिए बोलना था पूर वहमस से जीत कांग्रेश ने पाई है लेकिन निकर गया बिजेपी से तो वह भी जो है उसमें भी परसंसा करने किसकी बिजेपी की तो बिजेपी ने जो है वहाँ पर उसके जो लीडर थे जैराम ठाकुरून जो पूरिता से फ्लाप हो के थे और कांग्रेश ने अस्थाने मुद्दे उठाए तो वाजित गए अरे वो जानता भी कुछ को सब होस्यार हो रही है हलाकि कांग्रेश बहुत अच्छी तो नहीं हम कहा चकते हैं और नहीं इसको बिजेपी को ही अच्छी का सकते हैं